दूप के लिए है मौसम बहुत सुहाना है उमीद यह है कि बड़िया खेल देखने को मिलेगा पिच एकदम भूरी है नमी का अता पता नहीं है जिस दगॉल एन हैज जिटेस तौस जीत के गिंदबाजी का फैसला किया है अब उमीद करेंगे कि पिच से थोड़ी सी मदद में अधाज अच्छा दूसरा डालने का प्रयास तो कर रहे हैं लेकिन विकेट की आस क्या वो हो पाएगी आज बोलर बहुत कॉंफिडेंट है कि इस बार तो बनलेबास गया लगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे बियारेस नहीं लेने का किया है फैसला बनलेबास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश फ्लिपर डाली टेजी से अंदर बनलेबास संकट यह आउट करार दिया है अमपायर ने लगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे अमपायर के डिसिजन को रिव्यू करने का किया है फैसला सही लाइन अंदर की तरफ तेजी से गएंगे जाके लगी पैट्स इसको साधारन बनलेबासी गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट फ्रीज पर आए है ने बनलेबास उमीद यही है कि टीम प्लान के साथ वो जुड़े रहेंगे और एंकर का रोल अधा करेंगे ओवर दे स्टम्स जाने का फैसला अच्छी कोशिश लेकिन ओवर एंड आउट क्या कर पाएंगे बनलेबास को इनके तरकश में बहुत सारे तीर दूसरा डाल के चकित किया बनलेबास को एक और डॉट गेन अब दबाव बढ़ता हुआ बनलेबासी की टीम पर तफ स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बनलेबास को अच्छा प्रेयास प्रेज बार बड़े शॉट का प्रेयास एक और बढ़िया गेंद एक बार फिर रन नहीं यह है दूसरा क्या अच्छी पहल कर पाएंगे सिर्फ कहने कोई पार्ट टाइमर है यह गेंद बास गेंद के साथ करता है खमार गती में किया परिवर्तन चकमा दिया बनलेबास एक दम जड़ में थी यह और कर बनलेबास को अता पता नहीं था केंद का तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर इनको सिर्फ अपना रोल अदा करना है कहते हैं न स्लो एं स्टेड़ी विंस दर रेस अच्छी रिवर्स विंग मिली इस गिंद पर अब गोल्स दफिंगर फैक्समें को बिल्कुल सहमती नहीं है अंपायर के इस डिसीजन से तो चल पड़े हैं तीसरे अंपायर की तरफ अंपायर ने DRS का किया है इस्तमाल रिव्यू मांगा है सटीक लाइन सटीक लैंथ कथिन सवाल नहीं था जवाब लेग बिफोर दस स्टम्स दो गेंदों पर दो विकेट चटका चुके हैं गेंद बाज है ट्रिक पर हैं मिडल ओडर का बल्ले बाज अब क्रीज पर तो उमीद यही है कि स्टेबलाइज करेंगे इस पार के कहते हैं ना चेंज इस दी उनली कॉंस्टेंट यहां साइड बदली गेंद बाज में चेंज ओफ पेज गती में परिवर्तन अनप्लेबल की यह गेंद जाके लगी स्टम्स पर गिलियां बाहर किलियां बाहर नया खिलारी मैदान पर अब कोशिश करनी है इनको की अंत तक जमे रहें और टीम को ले जाएं सेफटी तक विविदता के लिए मिश्रण के लिए पहचाना जाता है यह गेंद बाज इस बार राउंड दस टंप्स पिछ में थोड़ी सी मदद नया बल्ले बास प्रीज पर और नया काम करना होगा स्ट्राइक रेट को थोड़ा सा बढ़ाना होगा कुछ नया करने का प्रयास है साइड चेंज करने का सिगनल दिया अंपायर में इस समझ बूच के छुबा कर डाली ये स्लोर गेंड अनिसली मैंने भी फड़ा साइम को संभल की खेलना होगा और कोशिश करनी होगी कि अंथ तक ये नाबाद रहे खास है ये गेंड बास रिवर्स स्विंग कराने में महिर है ये गेंड बास हैट्रिक लेने का मौका था इतना मौका चूप गया इस छट्के की गूँज बहुत देर तक सुनाई देगी गेंड बास को आखरी गेंड छे राए समय है स्पिन के इंफ्रोडक्शन का शुरुवात कर रहे हैं और स्पिनर के साथ गेम प्लान में बदलाव साइट चेंज की गेंड बास ने का प्लान को एक्जिक्यूट कर पाएंगे सही से सूप अब दूसरा सही ठिकाने पर गेंड बल्ले बास खामोश फड़ा मीचे की तरफ रही है गेंड चतुराई वाली बोलिंग गेंड बास की चतुराई से की है गेंड बासी बल्ले बास को रखा है खामोश एक और डॉट गेंड पैटसमेन के रिदम को बदलना चाहते हैं साइड बदली है लेकिन क्या भगे बदलेगा गेंड बास का फड़ासा गेंड को हवा में फ्लाइट दी है टॉप स्पिन का किया है इस्तमाद हवा में थोड़ी तेज है फलिपर ये गेंड है चकित बल्ले बास चतुराई भरा मिश्रन गेंद बाज को फिर नहीं मिला रूम, खामोश वो है और स्कोर बोर्ड भी साइड में बदलाव, गेंद बाजी करने का किया है फैसला ये है दूसरा, क्या अच्छी पहल कर पाएंगे बल्ले बाज मेडन ओवर यहाँ पर, केंद बाज खुश कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक में अच्छन में ज्यादा बदलाव नहीं लेकिन गेंद की गती में परिवर्ट है फ्लोर वान, खॉट, सुरक्षित हाथ है इस फिल्डर के कैच इस फिल्कुल साधारन बल्ले बाजी, गिफ्ट में दे दी अपने कुछले करम के बल्ले बाज को उपर भेजना क्या समयलों के जवाब पूछने वाले हैं, देखते हैं आज गेंद थोड़ी सी गुरानी है और रिवर स्विंग में ये कैच पकड़ा है या मैच पकड़ा है दूसरी गेंद, दूसरी सफलता, गेंद बाज is on a roll अब तो सिरफ पुछले बल्ले बाज बचे हैं लेकिन, ये नेवर नो, वाट माइच ज़स्ट हापन और ये हुई, है ट्रिक, управ अविश्वस्ट है आउट, कॉट, क्या कर रहे हैं ये, क्या सोच रहे हैं ये, कैचिंग प्रैक्टिस है गया पुछले बल्ले बाज जरूर है ये, लेकिन ये सवाल पूछना जानते हैं, ये जवाब दीना जानते हैं ये आउट करार दिया है अंपायर ने प्राट्समेन को बिल्कुछ सहमती नहीं है अंपायर के इस डिसीजन से तो चल पड़े हैं तीसरे अंपायर की तरफ प्राट्समेन ने डिसाइड किया है कि डिसीजन को रिव्यू करेंगे तीजरे अंपार को किया है इन्वार्व बिल्कुल स्टम्स के सामने है पैडो पर लगी है गेन लेग बिफोर का डिसेजन गेंद बाज के पक्ष में पहली गेंद पर गवादिया अपना विकेट नहीं गेंद आज पूछेगी जबर्दस शॉट के साथ एक करारी शुरुआत पहली गेंद पहला चौका बोलर की ये बड़ी अपील लेकिन अमपायर ने कहा लगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे थोड़ी सी गुफ्तगू फीलिंग कप्तान ने कहा कि हम रिव्यू करना चाहते हैं ये डिसिजन नॉट आउट करार दिया है अमपायर में बढ़िया गेंद कोई रन नहीं फील्डर और गेंद बास का अच्छा ताल मेल बढ़िया थ्रोग स्क्वैल लेक की तरफ खेलना चाहते थे लेकिन गेंद गई है मिड विकेट शेतर में अंडरस्टेंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती इस बॉल को रोपना मुश्किली नहीं ना मुम्किन है मेरे दोस्त बोलर को अलविदा कहा है चौके के साथ क्या खूबसूरत अंदाज में विजे प्राप्त की खिलाडी ने क्या कमाल का प्रदर्शन देखा हमने टीम ने मुकाबला भी जीता है और विपक्षी टीम को बिल्कुल किया है बेजबा मैच विनिंग प्रदर्शन पूरी तरहां से मैंच को किया अपनी टीम के पक्ष में मैणाद मैच अवार्ड इन ही के पास कि अष्बस्त का अपनी मैं प्रदर्शन ऑड़ाँ कि अवार्शन प्रदर्शन प्रदर्शन प्रदर्शन